हेलो मैं डीके स्टुडेंट कैसे वह आप सभी लोग में उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बिलको ठेक स्वस्त और मस्त हूंगे जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि अभी लाश्ट थ्री क्लास में हम लोगों ने क्या कर लिया है एसीड बेस इन सॉल्ट के सभी बेसिक कॉंसेप्ट और थ्योटिकल की चीजों को अच्छे तरीके से समझ लिया था तो आज उसी एसीड बेस इन सॉल्ट पर बेस्ट हम MCQ जो प्रिविएस येर के इंदर एक्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्ण है या जो बार बार एक्जाम के इंदर रिपीट किये जाते हैं उन प्रश्णों को मैं आपके सामने लेकर के उपलब दुआँ तो चलिए हम एक एक करके इन प्रश्णों को देखते हैं क्योंकि ये प्रश्ण बहुत इंपोर्टेंट है और बहुत ही बेसिक है मैं बार बार आप सभी बच्चों को बताता हूं कि मैं हायर लेबल पर तब लेकर के जाऊंगा जब आप लोग बेसिक की चीज़ों को कम्प्लीट कर लोगे चलिए बच्चे ये सबसे पहला कुशन जैसा कि मैंने आपको बताए कि NDA 2000 के लिए हम ये अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं केमिस्ट्री के MCQ को लेकर के आएं किसके केमिस्ट्री के MCQ को मैं आपके सामने लेकर के उपलब्ध हूं ठीक है बच्चे तो चलिए ये आपको दिखाई दे रहा हुगा NDA 21, NDA 1 2023 केमिस्ट्री MCQ किस से रिलेटेड है एसीड बेसे और सॉल्ट से रिलेटेड है तो ये लोग सबसे पहला कोशन आपके सामने हाजिर होने वाल है ये लोग सबसे पहला कोशन आ चुका है आपके सामने है और आपको इसका रिप्लाई देना है विच वन आप गीवन इस एन मिनरल एसीड आपको बताना इनमें से कौनसा मिनरल एसीड है तो मैं आपको बता दूँ आपको पहले एक बात पता होना च्छे कि मिनरल एसीड क्या होता है तो जनरली आप सभी बच्चों को मैं अच्छी तरीके से बता चुका हूँ कि जो एसीड होते हैं, जो हमारे अमल होते हैं, वो दो परकार के होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, एक एसीड वो होते हैं, जिनको हम बोलते हैं, और गेनिक एसीड, और गेनिक एसीड को हम बोलते हैं, कार्बनिक अमल, कौन से अमल होते हैं तो सर वो अमल जिस अमल के अंदर कार्वन की मात्रा पाई जाती है बड़ दूसरा होता है इन और्गेनिक एसीड या इसी को हम बोलते हैं मिनरल एसीड अब मिनरल एसीड क्या होता है सर खनीज अमल क्या होते हैं तो खनीज अमल उन अमलों को बोला जाता है जिन अमलों के अंदर हाइड्रोजन की मातरा उपस्तित नहीं होती है ठीक है जिसके अंदर कारवन की मातरा उपस्तित नहीं होती है यदि सही तोर पर बोलूं तो और्गेनिक एसीड वो होते हैं जो नेचुरल acid वो होते हैं जो मैं खाने पीने के source से प्राप्त होते हैं खाने पीने के source की बात करें जैसे curd, दही के इंदर कौन सामल होता है तो बोलना सर औरगेनिक यदि मैं आप से पूछू orange में कौन सामल होता है सर औरगेनिक यदि मैं आप से called synthetic acid इसे हम synthetic acid के नाम से भी बुलाते हैं कृत्रिम अमल बोल सकते हो जैसे सबसे पहला synthetic acid जो laboratory में तयार किया गया हो H2SO4 उसके बाद HCL hydrochloric acid उसके बाद HNO3 nitric acid तो यह हम लोगों को पता होना चाहिए कि acid कितने type के होते हैं और किस acid को organic acid किस acid को हम mineral acid के नाम से जानते हैं तो अब यहां पर आप लोगों को यह बात idea पता चल चुका होगा कि acid कितने type के होते हैं और acid को हमने दो बागों में क्यों बांटा है क्योंकि एक natural है और दूसरा है artificial तो विच वन ऑग गीवर इस mineral acid वो होते हैं जो laboratory में synthesize की जाते हैं जैसे lectic acid नहीं क्योंकि lectic acid खाने वाला होता है जो हमें किसके इंदर मिलता है दही में मिलता है फॉर्मी के acid यह भी नहीं यह किसके इंदर जो लाल चीटियां होती है उन चीटियों के डंक में पाए जाता है па कि मिन्रल एसीड मिन्रल एसीड安 क्यों है क्योंकि इसको laboratory में तयार किया जाता है लेकिन एक चोटी सी बात और मैं बता दूँ कि हमारे पेट के अंदर human stomach हमारे पेट के अंदर भी एक HCL तयार होता है बट ये HCL जो तयार होता है ये एक परकार के organic की तरह से तयार होता है जो हमारे पेट के अंदर मौझूद होता है जो एक परकार का concentrated acid जिसके pH value 1.2 से 2.2 के between में लाई करती है तो मैं मीद करता हूँ आपको समझ में आ चुका होगा कि acid कितने type के होते हैं और इनमें से mineral acid किसे बोलेंगे या हम इनमें से organic acid किसे बोलेंगे चले बच्चों दूसरे question के तरह बढ़ जाते हैं दूसरा just उसका opposite है which one of the given is an organic acid अभी मैं बता चुका हूँ organic acid या carbonic अमल उन अमल को बोलते हैं जो अमल हमारे प्राकृतिक अमल होते हैं जो प्राकृतिक के सुरोतों से हमें प्राप्त होते हैं किसे प्राकृतिक सुरोतों से हमें प्राप्त होते हैं इसको भी खा जाता है क्योंकि यह दही के इंदर हमें मिलता है तो अब यहां से हमारा answer A सही होगा और हमारा answer यहां पर कौन सा सही होगा C सही होगा, both 1 and 3, option D is the right answer, both 1 and 3, A and C is the right answer A और C जो होगा, वो इसका बिल्कुल सही और उचीत answer होगा Next question, which one of the given is incorrect? आपको बताना है इन में से कौन सा incorrect है Incorrect का मत्तब इन में से कौन सा गलत है Which one of the given is incorrect? Acid turns blue litmus paper into red मैं आपको दो बातें याद कर रहा देता हूँ, उसको याद रख लेने आप लो कि जो acid होते हैं, acid के लिए मैं आपको एक नाम याद करा रहा हूँ, anil क्या नाम याद करा रहा हूँ, anil तो anil का मतलब, a का मतलब होता है aml और ni का मतलब होता है neila और lo का मतलब होता है lal तो मेरा कहने का मतलब है, aml वो होते हैं जो नीले litmus paper को lal में convert कर देते हैं एक और दूसरा याद कराता हूँ, belan कहोगे सर, बेलन से क्या है, तो base से बना base बेस से बना base, या जिसे हम छार बोलेंगे ल से बना लाल और न से बना नीला तो base वो होते हैं, छार वो होते हैं जो लाल litmus paper को नीले में बदल देते हैं तो कहता है कि acid turns blue litmus paper into red this is the right, यह बिल्कुल सही है acquice solution of acid conduct the electricity, यह भी बिल्कुल सही है acquice solution of acid and base both conduct the electricity acid react with certain metals to form hydrogen gas, यह भी बिल्कुल सही है ल्यक्याज़ के साथ मिल गे जसे ज़ेदी मैंने HCL को मिला दिया किसी sodium के साथ तो sodium के साथ मिलाने पर ये बन जाएगा NACL और प्लस में जो gas release होगी वो कौनची gas होगी hydrogen gas release होगी तो ये कहा रहा है none of these ये हमारा बिल्कुल सही है इन में से कोई साभी इसका answer जो है वो incorrect नहीं है सारे के सारे correct है इसलिए हमारा answer D जो है वो बिल्कुल उचीत रहेगा ठीक है चलिए बई Next question number 3 है Which one of the given acid is used in the treatment of bone marrow and scurvy disease अब आपको मैं बता दू bone marrow या scurvy disease का नाम आपने सुना होगा scurvy हमें कौन सी vitamin की कमी से होता है तो scurvy एक रोग है जो हमें vitamin D की कमी से होता है कौन से vitamin की कमी से vitamin D की कमी से होता है तो यदि इस vitamin D की कमी को sorry vitamin D नहीं vitamin C not vitamin D this is the vitamin C तो हमें vitamin C की कमी से होता है तो इस vitamin C की कमी को पूरा करने के लिए हमें vitamin C के source का use करना होता है नहीं तो कुछ vitamin C की गोलियां दी जाती है तो विटामीन C के जो में सोर्स होते हैं वो कौन से होते हैं वो सिट्रस फ्रूट होते हैं सिट्रस फ्रूट यानि खटे फल खटे फल में क्या क्या आता है तो खटे फल में आएगा आमला आपको आएगा नीमू आपको आएगा संत्रा ये सारे खटे फल में आते हैं ये सारे कौन से फल में आते हैं खटे फल में आते हैं फिर उसके बाद मैं आपको बता दूँ कि विटामिन C का एक केमिकल नाम एक रासाइनिक नाम है एसकॉर्बीक एसीड दे केमिकल नेम और विटामिन C is called ascorbic acid तो vitamin C बोलो या ascorbic acid बोलो बात से में तो acetic acid तो बिल्कुल नहीं होगा hydrochloric acid बिल्कुल नहीं होगा nitric acid बिल्कुल नहीं होगा तो हमारा कौन सा right answer होगा ascorbic acid ascorbic aml is the right answer ascorbic aml का प्रयोग किसमें किया जाता है bone marrow के treatment में या इसकरवी disease से जो ग्रसित हो जाते हैं वेक्ती वो इनके रोक से निजात पाने के लिए इसका उप्योग करते हैं क्योंके चलिए वई next question number 5 acid present in apple is apple में कौन सा अमल पाय जाता है हलाकि जो इसे बोलना चाहिए था वो कौन सा apple बोलना चाहिए इसे green apple या बोले तो हरा से बोलना चाहिए था अब हरे से ब के इंदर एक special type का acid पाया जाता है that is called maleic acid जिसे हम maleic acid के नाम से जानते हैं तो औक जेली के इसीड किसमें पाया जाता है औक जेली के इसीड टमाटर में होता है मेली के इसीड किसके इंदर होता है तो या दखना हरे सेव के इंदर होता है किसमें हरे सेव एसीड के इसीड किसके इंदर होता है तो एसीड के इसीड विनेगर सिरका का नाम आपने सुना होगा विनेगर सिरका और फॉर्मिक इसीड किसमें होता है ये चीटी के अंदर होता है, ये मदुमक्की के डंक में होता है, बिच्छू के डंक में होता है, ये नेटल का एक पौधा होता है, उन पौधों के डंक में होता है, तो इन सभी जगा पर कौन सा एसीड है, जो आपको पता चल चुका है, एसीड के अंदर पूछा गया है कि से में कौन सा है तो हमारा आंसर होगा मेलीक इसी कौन सा हमल मेलीक इसी मेलीक अमल most of the oxides of metal when react with acid form यह कहारा कि अधिकतर जो metal oxide होते हैं metal oxide का example में ले लेता हूँ Na2 sodium oxide और यदि इसको मैंने react करा दिया most of the oxide of metal with react with acid यदि मैंने मान लो इसको HCl के साथ react करा दिया तो formation किसकी होगी sodium chlorine के साथ मिलकर के sodium chloride एक salt बनाएगा और hydrogen oxygen के साथ मिलकर के water जल का निर्मान करेगा तो this is called salt and this is called water तो जब भी कोई metal oxide किसी acid के साथ react होता है तो वो formation में product के इंदर हमें salt plus में water का निर्मान करता है तो वो कहता है force based बिलकुल नहीं from an acid बिलकुल नहीं forms a salt बिलकुल ये एक salt का निर्मान करता है किसका निर्मान करता है तो ये बात मैं उम्मीद करता हूं कि आप से बच्चों को अचीछी तरीकिसे समझ में आ रही होगी फिर भी यदि किसी को कोई doubt है तो आप चीजों को comment करके आप पूछ सकते उसका answer आपको तुरन मिलेगा अहला कि कोई ऐसी चीज बच नहीं रही है कि जो आपके समझ में नहीं आईगी Question number 7 Generally when certain metal react with an acid they release यह कहारा generally when certain metal react with acid they release अब आपको पता है यदि किसी भी metal को आप किसी acid के साथ mix करते हो तो यह confirm है कि वो हमेशा यहां salt और plus में जो gas release करेगा that is called hydrogen gas वो कौन सा gas होगा hydrogen gas होगा अब मैं इसके example भी देता हूँ यदि मैं metal के नाम लो तो माल लो इस बार मैंने magnesium ले लिया metal acid का नाम लो तो माल लो मैंने ले लिया इस बार H2SO4 acid तो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता यह magnesium sulfate के साथ मिल करके और hydrogen इदर direct release हो जाएगा तो magnesium sulfate का यह salt है और hydrogen एक water है तो यह कौन से gas को release करेगा तो याद रखना hydrogen gas is released hydrogen gas is released next question number 8 which one of the given is used which one of the given is formed when the sodium hydrogen carbonate react with hydrochloric acid तो यह chemical reaction आपको याद अखना बहुँ जलूरी है देखो जब sodium hydrogen carbonate sodium hydrogen carbonate जब react करता है किस के साथ hydrochloric acid के साथ HCl के साथ react करता है तो यह क्या formation करता है तो मुझे पता है कि यहाँ एक परकार का salt बनेगा और sodium जब भी chlorine के साथ मिलता है तो sodium chloride बनाता है और plus में इसके साथ H2O एक gas release हो H2O water release होगा और जो इस बार gas release होगा वो gas होगा carbon dioxide वो gas होगा carbon dioxide अब मैं बता दू यह carbon dioxide जो है एक परकार का आग बुझाने वाली gas है इसको fire extinguisher gas के नाम से बोलाई जाता है आग बुझाने वाली gas क्योंकि carbon dioxide का परियोग हम आग बुझाने में करते हैं और carbon dioxide water में बहुती easily dissolve हो जाती है आग बुझाने वाली gas fire extinguisher गैस के नाम से इसको हम जानते हैं तो यदि कई बार आपसे कोशन पूचा जाए, इसी को बोला जाता है baking soda, इसको हम क्या बोलते है, sodium hydrogen carbonate को baking soda के नाम से जाना जाता है, यदि आपसे कोशन पूचा जाए, कि soda का प्रियोग आग बुजाने वाले के रूप में किया जाता है, तो बोलना सर्फ baking soda, या इसे बोलते हैं खाने वाला soda, इसका chemical नाम sodium hydrogen carbonate या sodium by carbonate है, तो कौन सा इस में से सही जबाब होगा, A. sodium chloride, B. carbon dioxide, C. water and D. all of these, तो कह रहा है, then react with hydrochloric, which one of the following when the sodium hydrogen carbonate react भी, तो sodium chloride भी बन रहा है, carbon dioxide भी बन रहा है, water भी बन रहा है, इसका मत्तब option D जो है, वो बिल्कुल सही होगा, option D is the right answer, सारे के सारे product के अंदर हमें ये प्राप हो रहे हैं, next question number 9, प्रश्ण संक्या 9, A strong acid is, एक strong acid की क्या पहचान होती है, completely get ionized in water, partially get ionized in water, do not get ionized in water, तो या दगना strong acid की पहचान होती है, it's completely ionized in water, यदि मैं एक strong acid को किसी पानी के अंदर mix कर दूँ, तो पानी के अंदर mix करने पर, ये completely अपने ion को release करते हैं, completely अपने ions को क्या कर रहे हैं, release कर रहे हैं, S3O plus और CL minus को ये बिल्कुल separate कर देता है, लेकिन यदि मैं base की बात करूँ, तो base के अंदर ऐसी possibility नहीं होती है, sorry, यदि मैं weak acid की बात करूँ, तो weak acid के अंदर ions तो release होते हैं, बड़ completely released नहीं होते हैं, वो partially released होते हैं, तो यदि partially release की बात कर रहा हैं, तो वो weak acid है और यदि वो और यदि वो completely release की बात कर रहा है तो वो strong acid है कौन से acid है बच्चे वो एक परकार का strong acid है यानि एक परकार का प्रबल अमल है ठीक है चलिए बच्चों आगे हम अगले प्रश्ण के दरह बढ़ जाते हैं which of the given is a strong base which of the given is a strong base आपको बताना इन में से कौन सा है कि strong base है calcium hydroxide magnesium hydroxide ammonium hydroxide potassium hydroxide तो इन में से strong base कौन सा है या दगना इसी को बोला या ता select lime या इसको बोलते हैं बुजहा हुआ चूना इसको बोलते हैं magnesium hydroxide या इसको बोला जाता है milk of magnesia milk of magnesia milk of magnesia और यह ammonium hydroxide ammonium hydroxide और लास्ट का है potassium hydroxide यह कौन सा है potassium hydroxide तो या दगना यह है हमारा strong base बढ़ यह सारे के सारे हमारे है weak base कैसे है weak base और weak base को हम as a antacids के रूप में use करते हैं antacids का मतलब प्रती अमल के रूप में प्रियोग करते हैं प्रती अमल का मतलब जब हमारे पेट में acidity बन जाती है जब हमारे पेट में अमल की मात्रा जाद हो जाती है या अमलता हो जाती है तो उस अमलता से प्रभाव को कम करने के लिए हम base का use करते हैं हम किसका use करते हैं छार का क्योंकि आपको पता है कि जब एक acid एक base के साथ मिलता है तब हमें पता है कि वो इधर product में salt और plus में H2O का निर्मान करता है मतलब ना तो ये acid nature का बचा और ना ही ये base nature का बचा जब acid और base दोनों एक दूसरे के साथ completely mixed होते हैं तो ना तो product में acid मिलता है और ना ही base मिलता है तो क्या मिलता है तो बोलना acidic base के nature का होता ही नहीं है तो salt and water इस chemical reaction को आपको पता है neutralization या इसको उदासिनी करन के नाम से जाना जाता है इसको किस नाम से जानते हैं इसको हम उदासिनी करन के नाम से जानते हैं ठीक है वही तो इसका option D जो है वो बिलकुल right answer है चली next question के तरह बढ़ते हैं question number 11 प्रशन संख्या 11 which of the given is used as an antacids अभी antacids का जिक्र किया जा रहा था और ये antacids हमारे सामने आ चुका है which of the given is used as an antacids इन में से कौन से एक परकार का antacids है कौन से एक परकार का प्रती अमल है sodium hydroxide NaOH calcium hydroxide CaOH magnesium hydroxide MgOH which of the given is an antacids इसको तो हम sodium hydroxide को antacids के रूप में यूज नहीं कर सकते क्यों यूज नहीं कर सकते क्योंकि एक परकार का strong base है और मैंने बता है कि antacids के रूप में हम weak base का यूज करते हैं तो ये भी weak base है और ये भी weak base है तो हमारा answer इन दोनों के दोनों सही होंगे तो ऐसा यहाँ पर दे दिया जाना चाहिए all of the above ये गलत दिया है इसकी जगह पर दिया जाना चाहिए both B and C तब हमारा right answer option D हो जाएगा लेकिन फिर भी यदि इन दोनों में से किसी एक को choose करना पड़े तो उसमें आप इसको choose करना ये बात आपको याद रखना है क्योंकि एंटा सीड्स के रूप में इसका प्रियोग जादा तर किया जा रहा है कहाँ पर आपने इनो देखा होगा इनो पीते हो ना तो इनो जो होता है वो इनो तो कंपनी का नाम है बट इनो में कौंचा केमिकल मिला होता है तो याद रख ले ना magnesium hydroxide डाइजीन गैसो फास्ट या कोई भी ऐसा chemical जो आप यूज करते हो किसके लिए acidity से relief पाने के लिए तो उन सभी के इंदर केवल और केवल एक मात magnesium hydroxide का प्रियों किया जाता है चलिए बच्चे अगला question which one of the given is the pH value of pure water pure water का pH मान क्या होता है सबसे पहले आप से यही पूचा जाएगा सुद्ध जल किस जल को बोलते है तो याद अकना वर्सा के जल को किसके वर्सा के जल को सुद्ध जल बोलते है प्योर वाटर इस कॉल सुद्ध जल किसके वर्सा के जल को सुद्ध जल बोला जाता है वर्सा के जल को और याद अकना वर्सा के जल का pH मान कितना होता है तो यदि यह प्योर है तो इसका pH न होता है 7 और यदि इसका pH मान 7 है तो ना तो ये acide है और ना ही ये base है ये कैसा है? ये 80 है कैसा है? उदासीन है तो यहाँ पर उसकी pH वेलू पूछिए तो तो pH वेलू हमारी हो जाएगी कितना साथ लेकिन जैसे जैसे वर्सा के जल का pH मान कम होता जाएगा और कम होते होते यदि रेन वाटर का pH मान 5.6 से कम हो जाए तो फिर इस रेन वाटर को बोलेंगे कौन सा रेन, एसीड, रेन, अमलिय वर्सा कौन सी वर्सा बोलेंगे, अमलिय वर्सा तो जब भी वर्सा के जल का pH मान 5.6, 5.6 से कम हो जाए तो उस जल को बोलेंगे एसीड रेन, अमलिय वर्सा अब हलाग कि मैंने आपको समझाया हुए क्लास में फिर में समझा दूँ यदि आपसे पूचा जाए Acid Rain में किसमें Acid Rain में कौन-कौन से Acid होते हैं तो यादक ना Acid Rain में दो टाइप के Acid होते हैं सबसे पहला H2SO4 Sulfuric Acid और second HNO3 Nitric Acid सर ये 2 Acid कैसे बनते हैं और कहां बनते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ कि जब भी हमारे वायू मंडल में Sulfur को जलाया जाता है तो Sulfur जलने के बाद ये SO2 का निर्मान करती है और SO2 नीचे से उपर हलकी होने के कारण जब ये उड़ती है तो उपर बादल मिलते हैं और बादलों में भरा होता है पानी बादलों में क्या भरा होता है पानी तो इस पानी से ये रियक्ट करके अब ये एक नया कंपाउंड बनाती है जिसका नाम है Sulfuric Acid बड़ जब हमारे वाई मंडल में नाइट्रोजन को जला आ जाता है तो नाइट्रोजन के जलने से जो गैस मिलती है वो नाइट्रोजन डाइओकसाइड है और जब ये नाइट्रोजन डाइओकसाइड उपर जाकर के बादलों के साथ मिलेगा अब बादलों में क्या वहरा होता है सर पानी तो यह जो नया केमिकल बनाएगा होगा HNO3 तो AC drain की value जब वर्षा के जल का pH मान 5.6 से कम हो जाए तब उसे हम अमलिय वर्षा कहते हैं उसके बात यदि मैं बात करूँ तो वर्षा के जल को सबसे सुद्ध जल माना जाता है जिसका pH मान 7.0 यानि 7 होता है जो एक परकार का ना तो AC drain ना ही एक परकार का बेस है एक परकार का उदासिन यानि यह neutralization है ठीक है वही तो और यदि आपसे पूचा जा AC drain के इंदर कितने टाइप के AC होते हैं तो दो टाइप के AC होते हैं Sulfuric Acid और प्लस में कौन सा Nitric Acid Sulfuric Acid कैसे बनता है जब Sulfur को जलाया जाता है Oxygen की पस्तिदी में तब Sulfuric Acid का निर्मान होता है और Nitrogen को जब जलाया जाता है तो Nitric Acid का निर्मान होता है तो आप मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको यह चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आ रही होगी चीज़ें आप अच्छे तरीके से समझ रहे होगी ठीक है बई चलिए आगे बढ़तें नेक्स अगले प्रश्ण की तरफ नेक्स कोशन है कोशन नमर 13 प्रश्ण संग्या 13 यह कह रहा है कि यदि किसी का प्येच मान साथ है तो इन में से कौन सी स्टेट्मेंट करेक्ट होगी अरे बिल्कुल गरत मैं आपको बता देता हूँ कि यह हमारा एक परकार का प्येच स्केल है मानलो क्या है pH scale तो pH scale में value जो होती है 0 से start हो करके कहां तक होती है 14 तक होती है और बीच में एक number होता है जो number 7 पर रिपर जिन करता है तो याद अखना 7 वाला होता है उदासीन 7 वाला कैसा होगा उदासीन और इस 7 से जो भी कम होंगे वो सारे के सारे होंगे अमल और 7 से जितने भी ज़्यादा होंगे वो सारे के सारे होंगे बेस सारे के सारे होंगे छार तो अमल 7 से कम छार 7 से ज़्यादा और उदासीन कितना हो गया 7 हो गया उदासीन कितना हो जाएगा जब उसका pH मान कितना हो जाएगा साथ हो जाएगा तो एक बात आप लोगों को याद रख लें लेकिन एक छोटी सी बात और बताता हूं कि जैसे जैसे किसी अमल का pH मान कम होता जाता है वैसे वैसे उस अमल की अमलता बढ़ती जाती है लेकिं जैसे जैसे किसी भी छार का pH मान बढ़ता जाता है वैसे वैसे उसकी छारियता बढ़ती जाती है दूसरी एक वार सबसे बड़ी बात इस pH scale की यदि में बात करूं तो pH scale का मतलब क्या होता है pH scale का मतलब क्या होता है एक बार बताओ कमेंट करके what is the full form of pH scale तो pH पी-एच का मतलब होता है power of hydrogen या इसे हम potential of hydrogen भी बोलते हैं तो चलिए देखते हैं साथ के लिए the substance is base wrong, the substance is acid wrong, the substance is neutral substance बिलकुल सही option c is the right answer, option c will be the right answer, option c जो है वो इसका बिलकुल सही और बिलकुल उचीत answer होगा next है question number 14 प्रश्न संक्या 14 अब ये question number 14 क्या पूचता है हमसे तो चलिए इस चीज को हम देखते हैं in which one of the given reaction a salt is react with base ये कर रहा है इन में से कौन से ऐसा reaction है जिसमें salt जो है वो base से react कर रहा है किसे salt, salt का मतलब है लवन यानि नमक जो react कर रहा है वो किसे base से यानि छार से तो चलिए पहचानते हैं अब NaOH ये तो एक परकार का base है और ये एक परकार का acid है तो हमें पता है कि हमें salt को किसे react कराना है salt plus base को react कराना है तो ये तो गलत हो गया वही दिस option is wrong अब copper hydroxide एक परकार का base है और ये भी एक परकार का acid है तो ये भी option क्या हो गया रहा है अगला KOH एक परकार का base है और HCl1 type का strong acid है ये भी strong base है और ये strong base है ये strong acid है तो बही base को acid के साथ मिला रहे है बार बार तो ये भी हमारा रहा हो गया बट यदि हम ध्यान चे देखें तो ये ammonium hydroxide is the weak base and ammonium sulfate is a salt but this is the acidic salt ये कैसा salt है? acidic salt है बट salt है तो मैं ये ही चाहिए salt की basic chemical reaction चाहिए ये इसलिए हमारा option D जो है वो बिलकुल उचित और बिलकुल सही रहेगा तो question नमर 14 का option D is the right answer option D इसका बिलकुल सही और उचित आंसर है next question which one of the given is commonly known as blue vitroil and is used as fungicides इसमें से किसको blue vitroil बोला जाता है potassium nitrate बिलकुल गलत copper sulfate बिलकुल सही sodium nitrate बिलकुल गलत तो right answer इसका B अब मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर vitroil के बारे में आपको बाते याद अखनी है vitroil vitroil का मतलब होता है थोथा या this is called crystal इसको हम crystal के रूप में जानते हैं कि इस रूप में जो थोता होता है वो crystal के रूप में हमें देखने में मिलता है तो एक crystallization कितने टाइब की होगी तो सबसे पहले बताया copper sulfate पूछेगा कि copper sulfate के इंदर पानी के molecules कितने होते हैं इसको बोला जाता है नीला थोथा क्योंकि इस crystal का रंग जो होता है वो नीला होता है दूसरा आपसे पूछा जाएगा कि बताव सफेद थोथा किसे कहते हैं या सफेद थोथे के इंदर पानी के कणों की संख्या कितनी होती है तो बोलना सफेद थोथा और सफेद थोथा किसे बोलते हैं जिंक sulfate को तीसरा आपसे question पूछा जाएगा हरा थोथा किसे बोलते हैं तो याद अखना जब iron sulfate में पानी के कण मौजूद होते हैं तब इसका रंग हरा होता है और पानी का मतलब crystallization तो ये कहलाएगा हरा थोथा ये क्या कहलाएगा हरा थोथा और number 4 पर एक और आता है H2SO4 जिसे बोला जाता है क्या तो याद रखना oil of vitroil इसे बोलते है oil of vitroil यानि तेल का थोथा किसका थोथा बोलते हैं इसे बोला जाता है तेल का थोथा किसका थोता बोला जाता है बच्चे तेल का थोता ठीक है तो वही इतनी उमीद आप लोग याद अखना विल्कुल अच्छे तरीके से अब एक छोटी सी बात में आप लोगों को बता देता हूँ ध्यान से उस चीजों को आप सभी बच्चे समझते रहेंगे ठीक है तो चले आप यह हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कोशन इसमें जो पूचा गया हो हमाना आंसर पता चल चुका है कोपर सलफेट पेंटा हाइडेड एक बार तो डारेट कोशन पूचा गया है एंडिये के एक्जाम में की बताओ तो फैरस सलफेट में या हरे थूथे में ग्रीन विट्रोयल में पानी के कणों की संख्या कितनी होती है तो आप तो देखते हैं तुननत बता दोगे बढ़ी कितनी होती है तुननत नहीं बता पाओगे बिल्कुल तुननत आप इसकान से देदोगे चलिए बच्ची तो ने केल्सियम हाइड्रोकसडर्यक्ट्ट विट कारबन डाइऑकसड ध्यान से ये जो रही कि विच वन औॉफ दॉलोविइग इस फॉ lub वेन टेल्सियम हाइड्रोकसड्यक्ट्ट कारबन डाइऑककसड्ट ये फिन गॉटिया है को में नुटिव तो इसके formation से हमारे पास calcium carbonate बनता है और प्लस में H2O release होता है अब एक बात यहां से देख लो बच्चे यहां पर तो कुश्णी ने क्या रहा है कि with reaction carbon dioxide क्या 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 रहा है which one of the following is found when the calcium hydroxide react calcium hydroxide react with carbon dioxide तो इसमें hydrogen gas release होता है ना बाबा ना इसमें water release होता है हाँ बाबा हाँ इसमें salt मिलता है हाँ बाबा हाँ तो यह type का हमारे पास salt है और यह type का हमारे पास क्या है water है तो मैंने बोला कि salt and water तो option D is the right answer B and C ठीक है बच्चों चलिए next और आज के session का हम अंतिम प्रश्ण ले रहे हैं इसके sequence को और हम कल करेंगे ठीक है तो आज के हमारा अंतिम प्रश्ण है जो exam के अंदर बार बार repeated पूछा जाता है जिससे आप सभी बच्चों को याद रख लेना है most important question for NDA NDA के लिए सबसे important question है यह which acid is used in cola to give it a being sharp taste यह कहता है कि coca cola में cold drink में soft drink में किस acid को मिलाया जाता है जिसके कारण से एक sharp taste हम लोगों को मिलता है option is sulfuric acid नहीं बच्चे मरोगे क्या टॉट्रिक acid बिलकुल नहीं टॉट्रिक acid मैंने बताया आप लोगो को इमली में पाया जाता है ठीक है दूसरा टॉट्रिक acid का यूज किया जाता है कहां पर तो याद अखना जब हम baking soda किसमे baking soda और plus में टॉट्रिक acid टॉर टॉर्ट्रिक acid का प्रियोग करते हैं तब इसका प्रियोग किया जाता है bread वगएरा को sponge बनाने के लिए फॉस्पोरिक acid ये बिल्कुल सही है H3PO4 ये बिल्कुल सही है फॉस्पोरिक acid सिट्रिक acid भी गलत है तो C will be the right answer तो मैं उमीद करता हूं कि आप सभी बच्चों ने session को बड़े अच्छे तरीके से सीखा होगा इस session में आप सभी बच्चों को कुछ सीखने को मिला होगा और इसी तरह के session को अच्छे तरीके से सीखने के लिए कल सभी बच्चे जरूर जुड़ें क्योंकि कल इसके आगे के कोशनों को मैं जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे कोशन अच्छे होते जाएंगे एक्जाम के इंदर बारबर रिपीटेट पूछे जाने वाले प्रशनोंगे तो मैं उम्मीद करता और सभी बच्चे कमेंट जरूर करके बताएं ओफलाइन के माध्यम से आप लोग सभी बच्चों को ये क्लास कैसा लगा और आप लोगों को इस क्लास में या आप लोगों को क्या कोई डाउट आए तो जो भी कुश्चन पर आपको कुछ दिक्कत आती की सरी है में समझभे नहीं आया तो आप ओफलाइन के माध्यम से तुरंट बताएं और मैं उसका रिपलाई आप लोगों तुरंट आप तक उसका रिपलाई पहुंच जाएगा ठीक है तो सभी बच्चों को जहें बबाए टेक केर मिलते हैं बच्चे कल